जय हिंद दोस्तों, मैं आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने परीक्षा की तैयारी मस्ती से कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम लोग यूपीपी के स्टैटिक जीके से मंदिरों के बारे में चर्चा करेंगे, जो किसी न किसी विगत वर्षों में बच्चों यूपीपी कांस्टेबल की परीक्षा पत्र में पूछा जा चुका है। आते हैं डायरेक्टली अपने प्रश्नों पर बच्चों, क्योंकि समय आपके पास भी कम है। इसमें आपका सबसे पहला प्रश्न क्या पूछ रखा है? ये पूछ रखा है कि स्वर्वेद महामंदिर है जो बच्चों, वो Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? स्वर्वेद महामंदिर बच्चों Uttar Pradesh के वाराणसी शहर में स्थित है। जो बच्चे वाराणसी से होंगे उनको इस मंदिर के बारे में पता होगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन नंबर डी इसका एकदम सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रखा है? ये पूछा है कि महर्षि वाल्मीकि आश्रम, कौन सा बच्चों? महर्षि वाल्मीकि आश्रम Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो बच्चों जो महर्षि वाल्मीकि आश्रम है वो Uttar Pradesh के विदुर में स्थित है। और विदुर कहाँ है? कानपुर नगर में है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये आपसे पूछ रखा है कि कनक भवन मंदिर, कौन सा बच्चों? कनक भवन मंदिर वो Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो कनक भवन मंदिर बच्चों जो है आपका वो अयोध्या में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अयोध्या हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी एकदम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? अगला प्रश्न आपसे पूछ रखा है कि भारत माता मंदिर और बच्चों मार्कंडेय मंदिर, इसको दो नामों से जाता है, जाना जाता है, भारत माता मंदिर और मार्कंडेय मंदिर के नाम से। ये Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो बच्चों ये Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो वाराणसी में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रखा है? ये पूछा है गोला गोकर्णनाथ मंदिर, क्या बच्चों गोला गोकर्णनाथ मंदिर जो है Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? प्रयागराज में स्थित है, महोबा में है, या फिर लखीमपुर खीरी में है, या फिर बलरामपुर में है? तो बच्चों ये कहाँ पे है आपका? ये लखीमपुर खीरी में है। तो किस ऑप्शन में? तो ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है कि अलोपी देवी मंदिर, कौन सा बच्चों? अलोपी देवी मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर आता है? मतलब बच्चों Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? तो अलोपी देवी मंदिर जो है बच्चों वो आपका प्रयागराज में स्थित है। जो बच्चे प्रयागराज के होंगे उनको इसके बारे में पता होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है बच्चों देवी पाटन मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? जो देवी पाटन मंदिर है बच्चों, पाटन मंदिर जो है वो Uttar Pradesh के बलरामपुर से, मतलब बलरामपुर में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है बच्चों आपसे पूछ रखा है कि सूर्य मंदिर जो है वो Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? सूर्य मंदिर बच्चों Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? ऑप्शंस क्या है? लखीमपुर खीरी है, महोबा है, गोरखपुर है और ललितपुर है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? महोबा हो जाएगा, क्योंकि सूर्य मंदिर बच्चों आपका महोबा में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है गोरखनाथ मंदिर आपका Uttar Pradesh में किस स्थान पर है? कौन सा बच्चों? गोरखनाथ मंदिर आपका Uttar Pradesh में कहाँ पे स्थित है बच्चों? तो ये आपका गोरखपुर में स्थित है, क्योंकि गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रखा है? ये कह रखा है कि दशा अवतार मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? बच्चों दशा अवतार मंदिर जो है वो Uttar Pradesh के आपके देवगढ़ में स्थित है। देवगढ़ आपका कहाँ है? ललितपुर में है। तो देवगढ़ किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर बी में है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं बच्चों अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है पद्मावती सती मंदिर। कौन सा बच्चों? पद्मावती सती मंदिर। ये Uttar Pradesh में कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? आपका कन्नौज में स्थित है, क्योंकि पद्मावती सती मंदिर जो है आपका कन्नौज में है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट उत्तर होगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है वराह भगवान का मंदिर Uttar Pradesh में किस स्थान पर है? वराह भगवान का जो मंदिर है बच्चों वो Uttar Pradesh में आपका एटा में है। तो एटा किस ऑप्शन में है? तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रखा है बच्चों? ये आपसे पूछ रखा है कि भगवान राम जन्मभूमि, क्या भगवान राम जन्मभूमि बच्चों ये जो मंदिर है ये Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? कन्नौज में है, अयोध्या में है, कानपुर नगर में है या फिर ललितपुर में है? तो कहाँ पे है बच्चों? तो ये आपका अयोध्या में मौजूद है, तो अयोध्या इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे पूछ रखा है कि विश्वनाथ मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? विश्वनाथ मंदिर बच्चों Uttar Pradesh के किस स्थान पर मौजूद है? तो वाराणसी में है बच्चों। तो वाराणसी किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर ए में है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका पूछ रखा है गोविंद देव मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? कौन सा बच्चों? गोविंद देव मंदिर किस स्थान पर है बच्चों? तो ये वृंदावन में है। वृंदावन कहाँ है आपका? मथुरा में है। तो ऑप्शन नंबर बी बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका क्या पूछा है? ये पूछ रखा है कि श्री सनातन धर्म मंदिर Uttar Pradesh में किस स्थान पर है? कौन सा बच्चों? श्री सनातन मंदिर कहाँ पे है? गौतम बुद्ध नगर में है, कौशाम्बी में है, प्रयागराज में है या फिर मथुरा में है? तो कहाँ पे है बच्चों? ये आपका गौतम बुद्ध नगर में है। तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है दिगंबर जैन मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? तो बच्चों जो दिगंबर जैन मंदिर है ये Uttar Pradesh में आपके कौशाम्बी में है। तो सी में दे रखा है कौशाम्बी, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे पूछ रखा है कि पातालपुरी मंदिर, कौन सा बच्चों? पातालपुरी मंदिर ये आपका Uttar Pradesh में किस स्थान पे है? तो बच्चों पातालपुरी जो मंदिर है आपका, ये आपका प्रयागराज में है। जो बच्चे प्रयागराज से होंगे उन वो लोग इनसे जानते होंगे बच्चों। तो प्रयागराज में है। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न क्या है? ये पूछा है कि शाकंभरी देवी मंदिर बच्चों ये Uttar Pradesh में कहाँ स्थित है? लखनऊ में है, चित्रकूट में है, सहारनपुर में है या फिर प्रयागराज में है? तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा बच्चों आपका सहारनपुर में हो जाएगा, क्योंकि शाकंभरी जो है वो आपका सहारनपुर में मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है त्रेता के ठाकुर Uttar Pradesh में किस स्थान पे है? बच्चों त्रेता का ठाकुर जो मंदिर है ये आपका Uttar Pradesh में किस स्थान पे है? कानपुर में है, सहारनपुर है, अयोध्या में या फिर चित्रकूट पे है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों वो आपका अयोध्या हो जाएगा, क्योंकि त्रेता जो त्रेता के ठाकुर का मंदिर है, त्रेता के ठाकुर किनको कहा जाता है? भगवान श्री राम को कहा जाता है बच्चों। तो इनका मंदिर आपका ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न आपसे पूछ रखा है कि विंध्याचल देवी मंदिर जो है, जिसे हम लोग विंध्यवासिनी देवी मंदिर के नाम से भी जानते हैं, वो Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? तो कहाँ है बच्चों? वो विंध्याचल में है। विंध्याचल कहाँ है आपका? मिर्जापुर में है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं बच्चों अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका क्या पूछ रखा है? ये पूछ रखा है बांके बिहारी मंदिर Uttar Pradesh में किस स्थान पर है? बच्चों बांके बिहारी हम लोग किसको कहते हैं? कृष्ण जी को। उनकी जन्मस्थली भूमि क्या है? वृंदावन, मथुरा है। बच्चों कहाँ पे होगा उनका मंदिर भी? मथुरा में होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे पूछ रखा है दशाश्वमेध घाट मंदिर Uttar Pradesh में किस स्थान पर है? तो कहाँ पे बच्चों? वाराणसी में है, वृंदावन मथुरा में है, चित्रकूट में या फिर सहारनपुर में है? तो कहाँ मौजूद है बच्चों? ये आपका वाराणसी में मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर ए बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है जेके मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? जेके मंदिर बच्चों Uttar Pradesh के किस स्थान पे है? तो ये कानपुर नगर में है। तो कानपुर नगर ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं बच्चों अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रखा है? ये पूछा है आपसे एक गोपेश्वर महामंदिर, सॉरी बच्चों गोपेश्वर महा महादेव का मंदिर Uttar Pradesh में किस स्थान पर है? तो ये कहाँ पे है बच्चों आपका? वृंदावन में है, अयोध्या में है, वाराणसी में है या फिर चित्रकूट में है? तो बच्चों ये आपका मथुरा में मौजूद है, वृंदावन मथुरा में ये आपका ये मंदिर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछ रखा है कि संकट मोचन मंदिर एवं काल भैरव मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर मौजूद है? तो बच्चों जो संकट मोचन मंदिर है और काल भैरव मंदिर जो है वो आपका वाराणसी में है। तो वाराणसी ऑप्शन नंबर ए में है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। आते हैं अगले प्रश्न की ओर बच्चों। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये पूछ रखा है कि प्रेम मंदिर एवं इकॉ सॉरी बच्चों इस्कॉन मंदिर, प्रेम मंदिर को हम लोग किसके नाम से भी जानते हैं बच्चों? इस्कॉन मंदिर। ये दोनों मंदिर आपके Uttar Pradesh के किस स्थान पर हैं? तो बच्चों दोनों मंदिर आपके वृंदावन में हैं, क्योंकि प्रेम से अगर संबंधित आपको जानकारी हो तो जानते होंगे आप कृष्ण जी इसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस हैं, तो इससे आप इसको याद रख सकते हो कि ये मंदिर कहाँ है, आपका वृंदावन में है। आते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका क्या पूछा है? ये पूछ रखा है बच्चों आपसे कि थाई मंदिर एवं तिब्बती मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? बच्चों क्या थाई मंदिर और तिब्बती मंदिर ये दोनों आपका सारनाथ में है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि श्री रंगनाथ जी मंदिर Uttar Pradesh के किस स्थान पर है? तो श्री रंगनाथ जी मंदिर जो है बच्चों आपका वो वृंदावन मथुरा में मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा है? ये आपसे पूछ रखा है कि राधा कुंड एवं द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ है? बच्चों द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ पे आपका मथुरा में होगा, क्योंकि इनकी जन्मस्थली भी यही है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। I hope बच्चों आपको तीस के तीसों प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बच्चों आमतौर पर इससे दो मार्क्स के प्रश्न आपके जरूर आते हैं हर एग्जाम में। धन्यवाद।